हेलो फ्रेंड्स, तो आज की वीडियो में मैं आपको सिखाने जा रहा हूं Bell Sleeves बनाने का सबसे आसान तरीका, और जिसमें आपको मैं दो तरीके बताऊंगा कि किस तरीके से आप Bell Sleeves बना सकते हो जो कि सबसे बेस्ट है। और फ्रेंड्स साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं, अगर आप सिलाई का शौक़ रखते हो, घर बैठ के सिलाई सीखना चाहते हो तो आप हमारा ऑनलाइन स्टिचिंग कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हो। इस स्क्रीन के ऊपर आपको दो नंबर दिखाई दे रहे होंगे, इन नंबर पर कॉल करके आप पूरे कोर्स की डिटेल्स ले सकते हो। तो फ्रेंड्स अब शुरू करते हैं आज की वीडियो और सीखते हैं कुछ नया। तो फ्रेंड्स Bell Sleeves बनाने के लिए आपको क्या करना है, तो सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि जब भी आप Bell Sleeves बनाते हो तो Bell Sleeves हमेशा दो भागों में कट होती है। पहला भाग कौन सा होता है, ये देखिए, जो कि मैंने कटिंग कर रखा है। ये जो भाग होता है दोस्तों, इसकी जो लंबाई होती है वो होती है कोहनी तक, ठीक है। अगर आप इसे थोड़ा सा लंबा भी रखना चाहो तो कोहनी से आगे भी इसको रख सकते हो। जनरली तौर पे जो कोहनी तक ही लंबाई होती है, और लंबाई होती है ग्यारह साढ़े ग्यारह के करीब, ठीक है। तो इस हिस्से को तो मैंने कट कर रखा है। मेन मुद्दा है कि Bell Sleeves की कटिंग कैसे करनी है। तो दोस्तों जो बिगिनर्स जो अक्सर गलती करते हैं ना Bell Sleeves कटिंग करते समय, वो क्या करते हैं ये देखिए, मैं आपको समझाता हूँ। इस हिस्से को तो सही काट लेते हैं, ठीक है, जैसे इसकी मैंने कटिंग कर रखी है, और यहाँ से इसकी जो आगे से जो गोलाई ना इस जगह से वो है ग्यारह इंच। अब बिगिनर के द्वारा जो गलती होती है वो ये होती है, इस तरह से कपड़ा लेते हैं, कपड़े को इस प्रकार से फोल्ड कर लेते हैं और इसको रखते हैं इसके ऊपर बिल्कुल सीधा, ठीक है। और ये जो फिटिंग का निशान है ना, ये जो मैंने लगा रखा है, यहाँ से इसको इस प्रकार से घुमाते हैं, इस प्रकार से देखें, इसको घुमा दिया। और जितना भी बड़ा आगे रखना होता है, किसी को पाँच इंच, छः इंच, सात इंच, जैसे इसमें रखता हूँ मैं सात इंच, ठीक है, ये सात इंच रखा मैंने, और इधर से सात इंच रखा, ठीक है, और इसको इस प्रकार से मिला दिया, ठीक है। ये तो फिटिंग की सिलाई हो गई, इसके साथ ये एक्स्ट्रा मार्जिन हो गया, और इसकी कर दी कटिंग, ये देखें। तो फ्रेंड्स ये जो तरीका है ना Bell Sleeves कटिंग करने का, बिगिनर्स के द्वारा अक्सर ये गलती हो जाती है। वो सोचते हैं कि इस प्रकार से हम इसमें सिलाई लगाएंगे, इसको निकाल देंगे और ये हमारी Bell Sleeves बन गई। तो दोस्तों ये जो तरीका है Bell Sleeves का बिल्कुल गलत है। इस तरह से Bell Sleeves कभी नहीं बनती। बेल का मतलब ये होता है बिल्कुल एक जैसे बेल होती है ना, जैसे मंदिर में घंटी होती है, बिल्कुल इस प्रकार से होती है। आपको मैं थोड़ी शेप दिखाता हूँ, ये देखिए इस प्रकार से आती है ना, थोड़ा नीचे से बिल्कुल बराबर घुमाव आता है। अब इसमें एक तरफ तो घुमाव आ रहा है, इधर घुमाव है ही नहीं, तो हमें बिल्कुल बेल वाली शेप देनी है। तो ठीक है, उसके लिए आपको क्या करना है, इसको रखते हैं साइड में। अब ये जो कपड़ा मेरे पास बच रहा है ये देखें, पहले इसको मैं सीधा करता हूँ, ठीक है। कपड़े की जो ये चौड़ाई ना, ये वाली, ये आपको कम से कम चौबीस इंच के करीब लेनी है। देखें यहाँ से लेकर यहाँ तक, ठीक है, चौबीस इंच के करीब इसकी चौड़ाई रखनी है तो ही अच्छी शेप आएगी। इसको करना है डबल। अब जब मैंने पहले कटिंग करी थी तो मैंने बिल्कुल सीधा रखा था इस कपड़े को, ठीक है, ऐसे के ऐसे, ठीक है, लेकिन इसको बिल्कुल सीधा नहीं रखना। इसको क्या करना है आपने, आपने इसको इस प्रकार से घुमाना है। देखें ये जो कपड़ा बिल्कुल सीधा है ना, इस कपड़े को थोड़ा ऐसे घुमाना है, या फिर आप ऐसे भी कर सकते हो। कपड़ा बिल्कुल सीधा है, बाजू को उठाएं, बाजू को बिल्कुल सीधा नहीं रखना, बाजू को आपने इस प्रकार से घुमाना है। देखें ये देखें, ठीक है, या फिर इस कपड़े को आप ऐसे घुमा सकते हो, ठीक है, और बाजू को आप ऐसे लेकर जाएं। ये देखें, कहने का मतलब मेरा ये है जो बैल वाली जो शेप है ना, अब इसमें आपको इस प्रकार से ऊपर की तरफ देखें, ये कपड़ा पहले बिल्कुल सीधा था ना ऐसे, ठीक है, इस कपड़े को सीधा ना रखते हुए इसको आपने ऐसे घुमाना है। ये देखें, इसको मैंने घुमा दिया। अब दोस्तों क्या करना है, अब आपको यहाँ से सबसे पहले क्या करना है, एक सीधा निशान लगाना है। ये देखें, ये जो हमारी बाजू है ना, ये इस प्रकार से बिल्कुल सीधा निशान लगा लें इस प्रकार से, और ये जो निशान है इस निशान से हल्का सा आधा इंच ऊपर कटिंग करें। ये देखें, अब ये जब आपस में जुड़ेंगे इस प्रकार से, आधा इंच जो मैंने एक्स्ट्रा लिया था इसमें ये कवर हो जाएगा। अब फ्रेंड्स ये जो निशान ऊपर की तरफ जा रहा है, अब आप Bell Sleeves जब बनाते हो तो जितना भी आगे रखना चाहते हो, जैसे कि यहाँ से मैं इसको आगे रखूँगा मैं, ये देखिए छः इंच, ठीक है, और इधर से भी आपको छः इंच निशान लगाना, कहाँ पर आ रहा है, ये आ रहा है छः इंच, ठीक है, और इस निशान को इसमें जाके हम इस प्रकार से मिला लेंगे। तो इधर से छः इंच ये हो गया, ठीक है, और इधर से छः इंच ये हो गया। अब इसकी फ़िलहाल ज़रूरत नहीं है, इसको ऐसे रखते हैं और यहाँ से छः छः इंच की दूरी पर बिल्कुल बराबर आपने निशान लगाने, ये देखें, और आपको जो बेल स्लीव का जो लुक है, ठीक है, वो बिल्कुल प्रॉपर नज़र आने वाला है। अब देखें, अब ये थोड़ी थोड़ी दूरी पे मैंने निशान लगाए। अब इन निशानों को आपस में मिलाएंगे, थोड़ा डार्क कर लेंगे इस प्रकार से, ठीक है। और ये तो हो गया बिल्कुल प्रॉपर छः इंच। अब इसको अगर आप आगे से फोल्ड करोगे उसके लिए भी मार्जिन चाहिए, तो आगे से फोल्ड करने के लिए आपने हल्का सा एक्स्ट्रा मार्जिन रखना है, एक इंच रख सकते हो, पौन इंच भी आप रख सकते हो। अगर आप पीको करवाना चाहो तो उसमें पीको भी करवा सकते हो। ये देखें, अब फ्रेंड्स ये देखिए, जब ये इसके साथ जुड़ेगी ना बाजू, तो बिल्कुल प्रॉपर बैल वाला आपको शेप नज़र आएगा। ये बाजू की जो कटिंग कुछ इस प्रकार से होती है, ठीक है। अब दोस्तों इसमें आपको कैसे इसको अटैच करना है, कैसे जोड़ना है, बहुत आसान है। सबसे पहले एक कट आपको यहाँ पर सेंटर में लगा लेना है और एक कट आपको इधर लगा लेना है। बाजू को करना है सीधा और इसको इस प्रकार से रखना है। ये देखें, सेंटर से सेंटर मिलाना है बिल्कुल इक्वल, ठीक है, और बिल्कुल सीधा इसको यूँ पकड़ना है इधर से और इधर से सीधी एक सिलाई लगानी है, ठीक है। सिलाई कैसे लगानी है, आइए चलते हैं मशीन पर। कट से कट बिल्कुल बिल्कुल आपको मिलाना है एकदम इक्वल, बिल्कुल बराबर। इसके बाद सेंटर में यहाँ पर आपको हल्का सा कट लगाना है इस प्रकार से बस, और जो भी एक्स्ट्रा धागा है उसकी कटिंग कर लें। और इसके बाद अब ये जो हमने जॉइंट लगाया ना ये वाला, ठीक है, इसके ऊपर अगर आप, अगर आप सिलाई लगाना चाहो तो सिलाई लगा सकते हो इस तरह से। अब दोस्तों ये काम तो हो चुका है। अब इसके बाद आपको क्या करना है, आगे से इसको पीको करवानी तो पीको करवाओ, फोल्ड करना है तो इसे आप इस प्रकार से फोल्ड कर सकते हो। देखिए बहुत आसान है। पहले इसको सिंगल फोल्ड करेंगे एक बार, क्योंकि यहाँ से कपड़ा उरेब हो जाता है तो एक साथ ये फोल्ड करने में दिक्कत आ सकती है। पहले सिंगल फोल्ड करेंगे।
सिंगल फोल्ड करने के बाद अब इसको आप आसानी से फोल्ड कर सकते हो इस प्रकार से, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। तो फ्रेंड्स इतना काम होने के बाद अब आप सोच रहे हो ये बीच में से क्या उठ रहा है। एक्चुअली दोस्तों उठ नहीं रहा। जब इसको पूरा पहनने के बाद इसका जो लुक आएगा ना इस प्रकार से मैं आपको दिखाता हूँ, जब ये सिलाई लगेगी प्रॉपर तो बहुत गजब की शेप आएगी। लेकिन वो काम बाद का है, पहले इसको क्या करना है। अब देखो यहाँ से खालीपन लग रहा है और इधर से खालीपन लग रहा है, तो यहाँ पर आप अपनी चॉइस की कोई लेस लगाना चाहो तो लगा सकते हो। जैसे कि देखिए मेरे पास एक लेस है, इस लेस को मैं यहाँ पर लगाऊंगा और इसमें आगे इस लेस को मैं लगा लूँगा, जो कि बहुत आसान है। और लेस को लगाने के बाद फिर इसमें आगे का प्रोसेस मैं आपको बताता हूँ। तो दोस्तों लेस लगाने के बाद बाजू का बिल्कुल लुक एकदम चेंज हो चुका है। अब आपको क्या करना है, अब आपको इसमें ये जो सिलाई होती है ना ये वाली, यहाँ से लेकर यहाँ तक आपने इस प्रकार से सिलाई को लगाना है। देखिए जो कि बहुत ही आसान है, कुछ भी मुश्किल काम नहीं है। सिलाई लगाने के बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट काम है दोस्तों वो क्या है, आपको यहाँ पर एक कट लगाना पड़ेगा। वो क्यों लगाना पड़ेगा वो भी मैं आपको बताऊंगा। पहले इस सिलाई को मैं लगा लेता हूँ। तो फ्रेंड्स इस सिलाई को मैंने लगा लिया है। इस सिलाई को लगाने के बाद जब आप बाजू को सीधा करोगे ना इस प्रकार से, ये देखिए जैसे इसको मैं सीधा कर रहा हूँ, तो यहाँ पर ना बहुत ज़्यादा खिंचाव पड़ेगा। आप देख सकते हो कितना खिंचाव पड़ रहा है। ये खिंचाव ना पड़े इस वजह से आपको क्या करना है, यहाँ पर लगाना होगा आपको कट। ये देखें यहाँ पर प्रॉपर आपको कट लगाना है ताकि इसको शेप मिल सके। ये देखिए कट लगा दिया मैंने, और आप चाहें तो यहाँ से बीच में से इस कपड़े को कट कर सकते हो, और इधर से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको भी कट कर लो। और अब इस बाजू को करूंगा मैं सीधा। सीधा करने के बाद इसको मैं करूंगा अच्छी तरह से प्रेस। तो फ्रेंड्स बाजू को प्रेस मैंने कर लिया है और प्रेस करने के बाद इसका जो फाइनल लुक है आप देख सकते हो। इस प्रकार से हमारी प्रॉपर ये Bell Sleeves बन चुकी है, बिल्कुल बेल वाली शेप इसके अंदर आपको इस प्रकार से नज़र आ रही होगी। तो फ्रेंड्स यही थी मेरी आज की वीडियो। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.